किया आप जानते हैं कि किसी एक single unit cell में NaCl के, कितने NaCl के週ते हैं तो मैं आज आपको बताऊं चार NaCl के टोटल मोलिक्योल होते हैं उसका कारण है corners में CL- फेज सेंटर में CL- होते हैं तो जो corner में CL- हैं उनका contribution single unit cell के लिए होता है 1 x 8 और जो faith center में होते हैं सेल के लिए contribution आता है 1 CL- के बराबर और फेज सेंटर के CL- का contribution होता है 3 CL- के बराबर एज सेंटर में होते हैं NA positive जिसका contribution कितना होता है एक single unit सेल के लिए 1 by 4 होता है इस तरह से वो कितने NA positive होते हैं एक के साथ में 3 और body center में एक ही होता है तो total मिला करके आपके CL minus I 4 NA positive I 4 तो that's why there are 4 NA CL molecules